जय हिंद साथियों, आज 12 दिसंबर है और एक शानदार क्लास करते हैं Rajasthan Current Affairs 2023 की। मेहनत करो तो धन बने, सब्र करो तो काम, मीठा बोलो तो पहलवान बने और इज्जत करो तो नाम। तो चलिए साथियों, सबसे पहले सबसे लेटेस्ट क्वेश्चन लेते हैं जो मध्य प्रदेश के नए सीएम बनाए गए हैं। तो भाई किससे सीएम बनाया गया है, सबसे महत्वपूर्ण सवाल है Rajasthan Current Affairs का। और कल आपके राजस्थान के सीएम भी मिल जाएंगे। तो सीएम उम्मीदवार की घोषणा होते ही आपको सबसे पहले टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा मैं। तो फटाफट मेरे सभी साथी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, वहां पर आप सभी को हर एक जानकारी सबसे पहले मिलती रहती है। एजुकेशन से रिलेटेड राजस्थान में हर एक मुद्दे पर हर एक नई जानकारी मिलती रहती है। तो मोहन यादव को आपके नया सीएम बनाया गया है, ध्यान रखना। जगदीश देवड़ा और राजेश शुक्ला होंगे डिप्टी सीएम, रट लेना प्यारे साथियों। पशु परिचर की भर्ती आ रही है, नगरपालिका की भर्ती आ रही है और आपके एलडीसी वगैरह CET वगैरह में ये सवाल पूछे जाते हैं। नरेंद्र सिंह तोमर होंगे आपके स्पीकर, क्या होंगे? स्पीकर। अगला सवाल लेते हैं, हाल ही में पंजाब के बाद दूसरा राज्य कौन सा बन गया है जहां पर बार बार एसोसिएशन के चुनाव में वन वोट वन बार का नियम लागू हुआ है? तो वह हमारा प्यारा राजस्थान बना है। रट लेना अभी कभी इस सवाल को। यानी अब केवल एक ही बार आपके वोट होगा, उससे पहले ये सिस्टम आपके पंजाब में था। चलिए डिटेल से देखते हैं सवाल को। पंजाब के बाद है वो राजस्थान दूसरा राज्य बन गया है जहां पर वन वोट वन बार का नियम लागू हुआ है। अभी तक प्रदेश की सभी बार एसोसिएशन में अलग अलग दिन चुनाव होते थे, यानी कि जितने भी आपके एसोसिएशन है उनमें अलग अलग दिन चुनाव होते थे, लेकिन अब भाई आपके एक ही बार में चुनाव होकर मामला खत्म है। अधिकतर बार एसोसिएशन में कार्यकाल खत्म होने के बाद भी समय पर चुनाव नहीं कराया जा रहा था, तो इसी को देखते हुए ये शानदार फैसला लिया गया है। पहले पंजाब था, अब हमारा प्यारा राजस्थान भी इसमें शामिल हो गया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में राजस्थान के कौन से शहर में स्थित नीमच माता मंदिर में दिवाली चौल तक रोपवे का निर्माण किया जा रहा है? कितना शानदार सवाल है Rajasthan Current Affairs का। तो राइट आंसर आपके उदयपुर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उदयपुर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फटाफट क्लास को कवर करते हैं। कम समय में सारे महत्वपूर्ण सवाल प्यारे साथियों मैं आप सभी को कवर करवा रहा हूँ। उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन का ये पहला व एकमात्र जन औषधि केंद्र राजस्थान में कहाँ पर होगा? यानी कि पहला और एकमात्र, इससे पहले कोई है ही नहीं जन औषधि केंद्र। तो कहाँ पर होगा साथियों जन औषधि केंद्र? उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन का।
तो ये होगा आपके भगत की कोठी रेलवे स्टेशन। कहाँ पर होगा? भगत की कोठी रेलवे स्टेशन। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन लेते हैं। जयपुर वैक्स म्यूजियम में हाल ही में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया गया? यह सवाल मैंने कल भी आपको करवाया था। कहाँ पर किया गया है? जयपुर वैक्स म्यूजियम में। अब भाई किसकी प्रतिमा का? तो ये आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। कल मैंने आपको डिटेल से बताया था कितनी लंबी है, कितनी चौड़ी है, बाकी ये जानकारी पूछी नहीं जाती है, बस इतना ही पूछा जाता है किसकी और कहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राजस्थान के कौन से जिले में ई रक्त कोष पोर्टल के जरिए सभी ब्लड बैंकों को जोड़ने के लिए नई सुविधा शुरू की गई है? कितना शानदार सवाल है Rajasthan Current Affairs का। जो सूचना सहायक की भर्ती आ रही है उसमें भी आपके सवाल आते हैं करंट अफेयर के, ध्यान रखना। ई रक्तकोष पोर्टल के जरिए ब्लड बैंकों को जोड़ने के लिए नई सुविधा तो कहाँ पर की गई है प्यारे साथियों? कौन से जिले में? जिला है धौलपुर। कौन सा जिला है मेरे साथी? धौलपुर जिला। अगला क्वेश्चन, इससे पहले कुछ डिटेल से जानकारी देखते हैं। जिस भी सवाल में आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं उस सवाल में मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट लेके आऊँगा। बाकी प्यारे साथियों आपका एक भी सेकंड वेस्ट नहीं किया जाएगा। ये प्रदेश स्तर पर हर जिले में चलेगा। जिले के ब्लड बैंक और स्टोरेज सेंटर आपस में लिंक होंगे, जिसमें सरकारी व प्राइवेट को आपस में जोड़ा जाएगा। खास बात यह है कि ये पोर्टल है वो मोबाइल ऐप के जरिए भी लोगों के पास होगा। कोई कहीं भी बैठकर ब्लड बैंक की स्थिति का पता लगा सकेगा और नज़दीकी ब्लड बैंक की जानकारी उसे मिल जाएगी। यानी कि आजकल जो किल्लत होती है ब्लड के लिए, ब्लड टाइम पर नहीं मिल पाता, उसको देखते हुए ये शानदार कदम उठाया गया है सरकार के द्वारा। अगला सवाल लेते हैं, हाल ही में गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में राजस्थान ने कुल कितने पदक जीते? स्टार कर लेना, खेल जगत का नायाब क्वेश्चन है। RPSC, आरएसएम, एसएसबी इस तरीके के सवाल अधिकांश थे हर एग्जाम में पूछता है भाई कुल कितने पदक जीते, स्वर्ण कितने जीते, रजत कितने जीते। तो बताना चाहूँगा आपको टोटल 14 पदक जीते, यानी कि 14 पदक जीते राजस्थान ने। रट लेना, दिल दिमाग मस्तिष्क में छाप लेना। चौदह नहीं सौ तेरह है, तेरह तेरह पदक जीते हैं, चौदह आपके गलत दिया गया है। टोटल आपके तेरह पदक जीते हैं भाई राजस्थान ने। अब डिटेल देखते हैं भाई, खेल जगत का सवाल है तो डिटेल होना लाजमी है। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ पर हुआ? सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है गोवा में। कहाँ पर हुआ प्यारा साथियों? गोवा में। कब हुआ? 26 अक्टूबर से 9 नवंबर के बीच में। राजस्थान तेरहवें स्थान पर रहा। कुल पदक जीते छियासठ, जिनमें चौदह गोल्ड थे और अठारह सिल्वर थे, चौंतीस ब्रॉन्ज थे। खेल जगत में से आते हैं भाई कि कितने गोल्ड जीते, तो चौदह गोल्ड है, ये ध्यान रखना। शीर्ष पर था आपके महाराष्ट्र, उसने दो सौ अट्ठाईस पदक जीते, अस्सी गोल्ड, उनसत्तर आपके सिल्वर और उन्नासी आपके कांस्य।
शीर्ष स्थान पर रहा है। सेकंड पर रहा है आपके सर्विसेज जो मैंने बता दिया आपको। थर्ड पर आपके हरियाणा रहा है। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन है वो उत्तराखंड में होगा। सैंतीसवां हो गया आपके गोवा में, अड़तीसवां होगा आपके उत्तराखंड में। शुभंकर था आपके मोगा। क्या था प्यारे साथियों? मोगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? राजस्थान हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश तो ये बने हैं प्यारे साथियों आपके मनिंदर मोहन श्रीवास्तव। कौन बने हैं? मनिंदर मोहन श्रीवास्तव। स्टार कर लेना इस सवाल को, एग्जाम में छपने लायक सवाल है। राजस्थान हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बने हैं मनिंदर मोहन श्रीवास्तव। ये पहले भी रह चुके हैं प्यारे साथियों राजस्थान हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश। जस्टिस ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह को सुप्रीम कोर्ट में मिली है नियुक्ति और ये इकतालीसवें राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। कौन से? इकतालीसवें। क्रम पूछा जाता है भाई अधिकांश एग्जाम में क्रम, RPSC खास तौर पर क्रम पूछती है। देश का पहला एलईडी गार्डन रा, राजस्थान में कहाँ बनाया गया है? देश का पहला एलईडी गार्डन है वो भाई कहाँ पर बनाया गया है? तो पहला बनाया गया है आपके प्यारे साथियों कहाँ पर है? कोटा में। कहाँ पर बनाया गया है? कोटा में। चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में राजस्थान को तीन पुरस्कार किस श्रेणी में मिले? स्टार कर लो भाई सवाल को भी। वन रक्षक में ऐसे सवाल पूछे गए थे भाई। तो सर्वश्रेष्ठ विद्यालय श्रेणी में, सर्वश्रेष्ठ एनजीओ श्रेणी में और बेस्ट वाटर यूजर एसोसिएशन श्रेणी में। ध्यान रखना ये तीनों श्रेणियां। चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में राजस्थान को तीन पुरस्कार मिले हैं जो मैंने आपको बता दिया। सर्वश्रेष्ठ विद्यालय श्रेणी जिसमें राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बावड़ी जोधपुर को तृतीय पुरस्कार मिला है और सर्वश्रेष्ठ एनजीओ श्रेणी में अर्पण सेवा संस्थान उदयपुर को प्रथम पुरस्कार मिला है। बेस्ट वाटर यूजर एसोसिएशन श्रेणी में वाटर यूजर एसोसिएशन गंगानगर को द्वितीय पुरस्कार मिला है, ये ध्यान रखना। आर्मी वेटरन कॉम्प्लेक्स में सैन्य कर्मियों को आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति से इलाज हेतु किस किस के साथ एमओयू हुआ है? यानी कि दो के साथ में एमओयू होता है। तो पहला तो है आपके डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर और दूसरा है आपके कोणार्क कोर। ये दोनों रट लेना, एग्जाम में छपने लायक सवाल है। प्रदेश में उप राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान के तहत 10 सितंबर को राजस्थान के कितने जिलों में पुलिस पोलियो दवा पिलाई गई? कितने जिलों में भाई आपके पुलिस पोलियो दवा है वो पिलाई गई? तो ये आपके 24 जिलों में पिलाई गई। कितने वर्ष के बच्चों तक? पाँच वर्ष तक के बच्चों तक। कितने वर्ष तक के? पाँच वर्ष तक के। उम्र भी पूछता है भाई एग्जाम में।
राजस्थान की किस फिल्म को अमेरिका के वाशिंगटन में आयोजित साउथ एशियन फिल्म फेस्टिवल में शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है? स्टार कर लो मेरे सभी राजस्थान के युवा साथियों, शानदार सवाल है। राइट आंसर आपके दे लॉस्ट मील हो जाएगा। क्या हो जाएगा? They lost meal. Rajasthan की दे लॉस्ट मील फिल्म को अमेरिका के वाशिंगटन में आयोजित साउथ एशियन फिल्म फेस्टिवल में शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है। चौदहवें जयपुर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में राजस्थान की फिल्म है लाठी और वॉशिंग मशीन को समारोह में पुरस्कृत किया गया है। कौन कौन सी? लाठी और वॉशिंग मशीन, बहुत चर्चित फिल्में हैं ये दोनों। 2019 में राजस्थान सॉरी अमेरिका में राजस्थानी फिल्म है चिड़ी बला, इसको भी आपके अवार्ड मिला था। कब मिला था? 2019 में। कहाँ पर? अमेरिका में। फिल्म का नाम क्या है? चिड़ी बल्ला। भरतपुर की शिवानी सिसोदिया ने राजसमंद में आयोजित राज्य स्तरीय सीनियर की किस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो जूडो प्रतियोगिता में आपके स्वर्ण पदक हासिल किया है। किसने? यह सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है प्यारे साथियों। किसने? शिवानी सिसोदिया ने। शिवानी सिसोदिया कहाँ से संबंध रखती है? तो ये रखती है आपके भरतपुर से। कहाँ से? भरतपुर से। जूडो खेल है, पदक है आपके स्वर्ण। और राजसमंद में ये आपके आयोजित हुई थी राज्य स्तरीय सीनियर जूडो प्रतियोगिता, जिसमें स्वर्ण पदक आपने हासिल किया है। 9 दिसंबर को वर्ष 2023 की आखिरी राष्ट्रीय लोक अदालत आयोजित की गई, तो उसमें कितने बेंच स्थापित किए गए? टोटल कितने बेंच आपके स्थापित किए गए? कितना शानदार सवाल है प्यारे साथियों। तो ये हो जाएगा आपके 505 बेंच। कितने? 505 बेंच। नालसा के निर्देश पर रालसा की ओर से 9 दिसंबर को हुई इस साल की चतुर्थ व आखिरी राष्ट्रीय लोक अदालत में हाईकोर्ट सहित प्रदेश की निचली कोर्ट अधिकरणों, आयोगों, उपभोक्ता मंचों व रेवेन्यू कोर्ट में पक्षकारों के बीच राजीनामे से एक ही दिन में प्रीलिटिगेशन व पेंडिंग उनचास लाख इकहत्तर हजार एक सौ तीन केसों का निपटारा किया गया, यानी लगभग 50 लाख हो गए और लगभग 12 अरब रुपए के अवार्ड पारित किए गए। लोक अदालत में केसों की सुनवाई के लिए हाईकोर्ट से ही निचली कोर्ट में 505 बेंच बनाई गई थी। इस वर्ष अब तक 11 फरवरी, 13 मई, 9 सितंबर को राष्ट्रीय लोक अदालतें आयोजित हो चुकी है। ये सवाल भी आपके हाईकोर्ट जैसे एग्जाम में पूछा जाता है, स्टेनोग्राफर के जैसे एग्जाम में। लोकसभा में जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2023 और जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक 2023 से ध्वनिमत से कब पारित हुआ? ये शानदार सवाल है, डिटेल से देखूंगा। और आज 370 पर आपके फैसला भी आ गया, जो आप सभी साथियों ने देखा होगा। उसी तरीके से आपके बरकरार रहेगा नियम सरकार का 2019 वाला, यानी कि इसको पूर्णतः खत्म कर दिया गया, अब कोई चांस नहीं आने का। 6 दिसंबर 2023 इसका राइट आंसर हो जाएगा। डिटेल सबसे महत्वपूर्ण है। इस विधेयक में राजस्थान सॉरी जम्मू कश्मीर विधानसभा में सीटों की कुल संख्या है वो 107 से बढ़कर 114 करने का प्रस्ताव है। जम्मू में पहले सैंतीस सीट थी, अब तैंतालीस हो गई है। कश्मीर में पहले छियालीस थी, अब सैंतालीस हो गई है। पीओके में 24 सीटें आरक्षित की गई है। जम्मू कश्मीर विधानसभा में दो सीटें कश्मीरी प्रवासी समुदाय के सदस्यों के लिए आरक्षित है और एक सीट पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर से विस्थापित लोगों के लिए आरक्षित है। पहली बार दो सीटें एस सी एस टी समुदाय के लिए आरक्षित है। कितने? नौ सीटें। ये संख्या याद रखना भाई। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत है प्यारे साथियों आपके सातवें स्थान पर। कौन से स्थान पर है? सातवें स्थान पर। तो ये साथियों क्लास कवर की है Rajasthan Current Affairs 2023 की। क्लास पसंद आए तो भाई लाइक जरूर करें। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आप सभी को पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी, डेली करंट अफेयर मिलता है। मिलते हैं प्यारे साथियों कल एक शानदार Rajasthan Current Affairs की क्लास के साथ में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।